Good morning plus two class. Last videos में हम लिंकेज, क्रॉसिंग ओवर और क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। आज एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे, म्यूटेशन। देखिए, म्यूटेशन है जो एक फिनोमिना है जिसकी हेल्प से डीएनए में ऑल्ट्रेशन और कुछ सडन चेंजेस अपीयर होंगे। सडन चेंजेस का मतलब क्या है? एकदम से कुछ चेंज आ जाएगा डीएनए में, वो नॉर्मल नहीं रहेगा। ये जो चेंजेस आए हैं ये मोस्टली इनहेरिटेबल होंगे। इनहेरिटेबल का मतलब क्या है? ये नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन होंगे। अब नेक्स्ट जनरेशन में कोई चेंज पास ऑन हुआ है तो उस ऑर्गेनिज्म का जो जीनोटाइप है वो भी चेंज होगा, मतलब कि उसका जेनेटिक मेकअप है वो चेंज हो जाएगा। जब जेनेटिक मेकअप ही चेंज हो गया है तो उसका जो फिनोटाइप है वो भी क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। जीनोटाइप का मतलब मान लीजिए किसी ऑर्गेनिज्म के पास पहले थी कैपिटल टी और स्मॉल टी वाली अलील्स, अब चेंज के बाद उसके पास स्मॉल टी स्मॉल टी वाली अलील आ चुकी है, ठीक है। अब कैपिटल टी और स्मॉल टी जीनोटाइप के साथ उस ऑर्गेनिज्म का जो फिनोटाइप था वो क्या था? Tall height. But small T small T वाले जीनोटाइप के साथ उस ऑर्गेनिज्म का जो फिनोटाइप होगा फिजिकली वो कैसा दिखेगा? ड्वार्फ, ठीक है। तो डीएनए में चेंज आने की वजह से क्या हमारी जीन्स चेंज हुई है, इसका मतलब डीएनए चेंज हुआ है तो जीन्स चेंज हुई है, और जीन्स चेंज होने की वजह से पर्सन का जीनोटाइप और उसका फिनोटाइप ये दोनों के दोनों क्या हो जाएंगे? चेंज हो जाएंगे। अब म्यूटेशन जो टर्म है वो सबसे पहले एक साइंटिस्ट ह्यूगो डी वेराइज ने कॉइन की थी। ह्यूगो डी वेराइज ओइनोथेरा लेमार्कियाना, जिसका कॉमन नेम है इवनिंग प्राइमरोज, इस प्लांट के ऊपर काम कर रहे थे और इन्होंने देखा कि नेक्स्ट जनरेशन में कुछ सडन चेंजेस अपीयर हो गए हैं। इस प्लांट की जो नेक्स्ट प्रोजेनी बनी थी वहां पे एकदम से कुछ चेंजेस आ गए थे और इसके बाद ही उन्होंने म्यूटेशन थ्योरी प्रोवाइड की नाइनटीन नाइनटीन ज़ीरो थ्री में, ठीक है, जिसके बारे में हम चैप्टर सेवन में डिस्कस करेंगे। अब एक टर्म है म्यूटोन। म्यूटोन क्या है? जीन का स्मॉलेस्ट पार्ट जिसमें म्यूटेशन हो सकती है। जीन का स्मॉलेस्ट पार्ट होता है बेस पेयर, ठीक है। हमने पढ़ा है जो डीएनए है वो तीन चीज से मिलके बनता है, शुगर जो कि पेंटोज शुगर है, नाइट्रोजनस बेस और फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है। तो नाइट्रोजनस बेस जो कि स्मॉलेस्ट पार्ट है किसी जीन का, अगर उसमें चेंज पॉसिबल है, ठीक है, मतलब म्यूटेशन आ सकती है, तो स्मॉलेस्ट पार्ट ऑफ जीन को क्या बोलते हैं? म्यूटोन। नेक्स्ट टर्म है हमारे पास म्यूटाजन। म्यूटाजन क्या है? जन का मतलब होता है जनरेटिंग, मतलब कि इंड्यूस करने वाला।
कुछ फिजिकल और केमिकल फैक्टर्स हैं जिसकी हेल्प से म्यूटेशन इंड्यूस हो सकती है, प्रोड्यूस हो सकती है, उनको बोलते हैं mutagens. Physical mutagen, physical factor क्या क्या है? यूवी रेज है, एक्स रेज हैं और गामा रेज। ठीक है, ये रेज हैं जो कि फिजिकली क्या कर सकती हैं, एक म्यूटाजन की तरह एक्ट करेंगी और पर्सन का जीनोटाइप और फिनोटाइप चेंज कर सकती हैं फिजिकल कांटेक्ट में आने के बाद। जैसे किसी पर्सन की बॉडी पे यूवी रेडिएशंस फॉल ऑन कर जाएं तो क्या होगा, उसका जो डीएनए है उसमें चेंज पॉसिबल है। ठीक है, केमिकल म्यूटाजेंस क्या है? ये कुछ केमिकल्स हैं जैसे कि acridine dye, colchicine, nitrous oxide, जिसकी हेल्प से क्या है म्यूटेशन कोज हो सकती है। अगर कोल्चिसिन से ट्रीट करवा दिया जाए किसी प्लांट सेल को तो वो प्लांट सेल का जो डीएनए था उसमें चेंज पॉसिबल है। अब म्यूटेशन किस टाइप की सेल में हो रहा है उसके बेसिस पे दो टाइप का होगा, एक होगा जर्माइनल सेल, जर्माइनल म्यूटेशन और एक होगा सोमैटिक म्यूटेशन। जर्माइनल का मतलब क्या है, हमारी जर्म सेल्स। ठीक है, जर्म सेल्स क्या होती हैं, वो सेल्स जो कि गैमीट की फॉर्मेशन करती हैं उन सेल्स को बोलते हैं जर्म सेल्स। जब गैमीट प्रोड्यूसिंग सेल्स में मतलब कि जर्म सेल्स में कुछ चेंज आ गया है तो उन mutations को, उन चेंजेस को बोलते हैं जर्माइनल म्यूटेशन, जो कि इनहेरिटेबल होगा, मतलब कि नेक्स्ट जनरेशन में ये चेंज पास ऑन होगा, क्योंकि गैमीट्स की फ्यूजन की वजह से ही तो नेक्स्ट ऑर्गेनिज्म की फॉर्मेशन हो रही है। जब गैमीट्स ही क्या है, म्यूटेटेड है, मतलब चेंज्ड है, तो जो ऑर्गेनिज्म बनेगा उसमें वो करेक्टर्स जाएंगे ही जाएंगे। सोमैटिक सेल्स क्या होती हैं, हमारी जर्म सेल्स को छोड़ के जितनी भी सेल्स हैं उनको बॉडी सेल्स या फिर हम सोमैटिक सेल्स बोलते हैं। ठीक है, cells other than the germ cells are somatic cells. जब बॉडी सेल्स में म्यूटेशन होगी तो उन mutations को हम बोलते हैं सोमैटिक mutations. ठीक है, ये जनरली नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन नहीं होती। म्यूटेशन के तीन टाइप होंगे कि वो किस एरिया में हो रही है, क्या किसी क्रोमोसोम में चेंज आया है या किसी Gene में चेंज आया है या फिर किसी बेस पेयर में चेंज आया है। ठीक है, Genomatic mutation, chromosomal mutation और gene mutations, ये तीन टाइप हैं। सबसे पहले Genomatic mutation देखें। Genomaticmutation कैसे होती है? Due to change in number of chromosome. जब क्रोमोसोम के नंबर में चेंज आ जाएगा उसकी वजह से जो म्यूटेशन होती है वो Genomaticmutation है। दो टाइप की होगी, पॉलीप्लोइडी और एन्यूप्लोइडी। प्लोइडी का मतलब होता है क्रोमोसोम का सेट, ठीक है, क्रोमोसोम का नंबर। जब क्रोमोसोम का सेट डिस्टर्ब हो जाए, नॉर्मली नॉर्मल ना रहे, तो उसकी वजह से जो म्यूटेशन है वो क्या है, पॉलीप्लोइडी या फिर एन्यूप्लोइडी।
पॉलीप्लोइडी का मतलब क्या होता है? पॉली मीन्स मैनी, प्लोइडी का मतलब सेट, ठीक है, क्रोमोसोम के सेट। जब एक या फिर दो इनसे ज़्यादा सेट हो जाए क्रोमोसोम के तो उस चीज़ को बोला जाता है पॉलीप्लोइडी। नॉर्मली टू टाइप के ऑर्गेनिजम्स हमने डिस्कस किए हैं, या तो कोई ऑर्गेनिज्म हो सकता है डिप्लोइड या फिर क्या हो सकता है हैप्लोइड। किसी ऑर्गेनिज्म के पास वन एन मतलब कि एक सेट है क्रोमोसोम का तो उसको हम बोलते हैं हैप्लोइड। हैप्लोइड क्रोमोसोम्स भी हम ऑर्गेनिजम्स भी हमने पढ़े हैं। या फिर टू एन दो सेट हो किसी ऑर्गेनिज्म के पास उसको बोलते हैं हम diploid. Most of the organisms क्या है, डिप्लोइड ही हैं, ठीक है, नॉर्मल ऑर्गेनिज्म डिप्लोइड ही होंगे। अब डिप्लोइड से ज़्यादा मतलब कि दो सेट से ज़्यादा क्रोमोसोम अपीयर हो जाए किसी ऑर्गेनिज्म में तो उस कंडीशन को बोला जाता है पॉलीप्लोइडी, ठीक है। पॉलीप्लोइडी होगी किसकी वजह से, इसका रीजन क्या है? जो क्रोमोसोम है वो सेपरेट नहीं हो पा रहे हैं एनाफेज के टाइम पे, जिसकी वजह से नॉन डिसजंक्शन क्रिएट होगा। नॉन डिसजंक्शन का मतलब क्या है, क्रोमोसोम्स की आर्म्स थी जो वो सेपरेट नहीं हो पाई। ये देखो, ये एक सेल थी हमारे पास, ठीक है, एनाफेज की बात कर रहे हैं, मतलब क्रोमोसोम की आर्म्स थी जिसके साथ स्पिंडल फाइबर जुड़े हुए थे और ये स्पिंडल फाइबर्स फोर्स लगा रहे थे, ये इस आर्म को ऊपर की साइड खींच रहे थे, इस आर्म को नीचे की साइड खींच रहे थे, ठीक है। अब ये क्रोमोसोम की आर्म्स अगर हम एनाफेज वन की बात कर रहे हैं तो वहां पे ये सेपरेट नहीं होंगी, ठीक है। अब आर्म सेपरेट नहीं हुई है तो उसके बाद जब टीलोफेज आएगा, टीलोफेज क्या होता है, एनाफेज के बाद टीलोफेज की स्टेट आती है जिसमें न्यूक्लियस डिवाइड होती है, ठीक है। न्यूक्लियस जब डिवाइड हुई तो एक जो पार्ट था न्यूक्लियस का उसको तो ये पूरे के पूरे क्रोमोसोम मिल गए और जो दूसरी न्यूक्लियस थी वो एम्प्टी रह गई, वहां पे कोई क्रोमोसोम नहीं आया। मतलब कि क्या हुआ है, failure of separation of chromosomes, chromosome separate नहीं हो पाई। ये एक सेल है हमारे पास, एक सेल में टीलोफेज का मतलब न्यूक्लियस डिवाइड कर रही है, न्यूक्लियस डिवाइड कर रही है तो दो न्यूक्लियस बनेंगी, दो न्यूक्लियस तो बनी, एक न्यूक्लियस के पास क्रोमोसोम्स चले गए, दूसरे न्यूक्लियस को क्रोमोसोम नहीं मिले, ठीक है। तो इस न्यूक्लियस को कितने क्रोमोसोम मिल गए, दो क्रोमोसोम मिल गए, ठीक है। इसको मिलने कितने चाहिए थे, वन क्रोमोसोम मिलना चाहिए था। तो इस न्यूक्लियस के पास एक से ज्यादा सेट आ गया क्रोमोसोम का, इसी चीज को हम बोल रहे हैं पॉलीप्लोइडी, ठीक है। तो जब क्रोमोसोम सेपरेट नहीं हो पा रहे हैं, फेलियर हो गया उनकी सेपरेशन का, तो वो क्या कंडीशन है, पॉलीप्लोइडी।
पॉलीप्लोइडी प्लांट्स में आर्टिफिशियली भी इंड्यूस की जा सकती है कोल्चिसिन ऐड करके। कोल्चिसिन क्या करता है, जो स्पिंडल फाइबर्स हैं इनकी फॉर्मेशन को रोक देगा। जब स्पिंडल फाइबर्स नहीं बनेंगे तो क्रोमोसोम्स की आर्म्स थी वो सेपरेट नहीं हो पाई। सेपरेट नहीं हो पाने की वजह से क्या होगा, एक जो सेल थी, एक सेल की जो न्यूक्लियस थी उसको तो क्रोमोसोम्स मिल गए और दूसरी को नहीं मिलेंगे। नॉर्मली तो क्या होना चाहिए था, एक क्रोमोसोम इसको मिल जाना चाहिए था और एक क्रोमोसोम ऊपर वाली सेल न्यूक्लियस को, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया। ठीक है, अब कितने सेट बने हैं इसके बेसिस पे पॉलीप्लोइडी डिफरेंट टाइप की हो सकती है। अगर ट्रिप्लोइड तीन सेट बन गए, ठीक है, तो उसको क्या बोल देंगे हम, ट्रिप्लोइड। टेट्राप्लोइड मतलब चार सेट बन गए, पेंटाप्लोइड पांच सेट, तो ऐसे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हो सकते हैं पॉलीप्लोइडी के। ट्रिप्लोइड का मतलब तीन सेट रहेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट जो Genomaticmutation का टाइप है वो है एन्यूप्लोइडी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समझेंगे। ये एक फिनोमिना है जिसमें क्रोमोसोम या तो कम हो जाएंगे या फिर क्या हो जाएंगे, ज्यादा हो जाएंगे। ठीक है, कुछ क्रोमोसोम्स या तो एक्स्ट्रा ऐड हो जाएंगे या फिर कुछ क्रोमोसोम्स क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। पॉलीप्लोइडी में क्या होता था, पूरा का पूरा सेट ऐड ऑन होता था। ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ है, फ्यू क्रोमोसोम्स ऐड हो सकते हैं या फिर क्या हो सकते हैं, डिलीट हो सकते हैं। इसके टाइप्स हैं। फर्स्ट टाइप है ट्राइजोमी। ट्राइजोमिक का मतलब क्या होता है, जब नॉर्मल सेट है क्रोमोसोम का टू एन, उसमें एक क्रोमोसोम ऐड हो जाएगा तो उसको क्या बोलते हैं हम, ट्राइजोमिक कंडीशन या ट्राइजोमी बोल सकते हैं। इसका एग्जाम्पल एक डिसीज हम डिस्कस करेंगे, डाउन सिंड्रोम। एक क्रोमोसोम ऐड होने को हम क्या बोल रहे हैं, ट्राइजोमी। ठीक है, तो नॉर्मली उस ऑर्गेनिज्म के पास जो कि डिप्लोइड था, ह्यूमन बींग्स की बात कर लेते हैं, टू एन का मतलब क्या है यहाँ पे, forty six chromosome, two N plus one हो गया है, इसको क्या बोलते हैं, ट्राइजोमी। ठीक है, टू एन फोर्टी सिक्स था तो फोर्टी सिक्स प्लस वन मतलब कि फोर्टी सेवन क्रोमोसोम हो गए हैं, ये ट्राइजोमी रहेगी। टेट्राजोमी, टेट्राजोमी का मतलब क्या होता है, चार। अब चार कैसे ऐड होंगे, देखो टू एन था, इसमें दो क्रोमोसोम और ऐड कर दिए तो forty six plus two forty eight chromosome हो गए। ठीक है, मान लीजिए जो फिफ्थ क्रोमोसोम था उसकी टेट्राजोमी हो गई है, टेट्रा का मतलब क्या हो गया, चार, तो फिफ्थ क्रोमोसोम ऐसे था डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म में दो सेट होंगे ना, फिफ्थ क्रोमोसोम का ये ए पार्ट, ये फिफ्थ क्रोमोसोम का बी पार्ट। अब इसमें फिफ्थ क्रोमोसोम की टेट्रासोमी हुई है, मतलब वहां पे फिफ्थ क्रोमोसोम चार बार प्रेजेंट है, तो फिफ्थ ए भी दो बार, फिफ्थ बी भी दो बार, तो ये फिफ्थ क्रोमोसोम के कितने पैटर्न बन गए, फोर पैटर्न बन गए। इसीलिए क्या बोला गया, टेट्रासोमी। चार क्रोमोसोम ऐड नहीं करने, क्रोमोसोम तो दो ऐड होंगे, लेकिन सेट कैसे बन जाएंगे, क्रोम फिफ्थ क्रोमोसोम के चार सेट बन जाएंगे, दो तो फिफ्थ ए, दो फिफ्थ बी। अब ट्राइजोमी में क्या हुआ, मान लो थर्टींथ क्रोमोसोम था, उसकी ट्राइजोमी हुई है। ट्राइजोमी का मतलब हो गया तीन, लेकिन ऐड कितना करेंगे, वन। वन ऐड करने से देखो ये हमारे पास थर्टींथ का ए पार्ट, ये थर्टींथ का बी पार्ट, ठीक है। अब इसमें एक और क्रोमोसोम आ गया थर्टींथ, मान लो थर्टींथ का ए पार्ट एक और आ गया, तो टोटल अब थर्टींथ क्रोमोसोम जो कि दो होते थे डिप्लॉइड ऑर्गेनिज्म में, डिप्लॉइड का मतलब क्या है, दो सेट, तो एक ही जैसे दो क्रोमोसोम होते थे, ये थर्टींथ ए था, ये थर्टींथ बी था, लेकिन अब यहाँ पे एक्स्ट्रा एक और आ गया थर्टींथ क्रोमोसोम, इसको हम क्या बोल देंगे, ट्राइजोमी, मतलब कि थर्टींथ के तीन क्रोमोसोम है। टेट्रासोमी में फिफ्थ क्रोमोसोम के चार क्रोमोसोम है और ऐड कितने हुए हैं, सिर्फ दो, यहाँ पे ट्राइजोमी में ऐड सिर्फ एक क्रोमोसोम होगा। मोनोसोमी का मतलब क्या होता है, मोनोसोमी में क्या होगा, जब डिप्लॉइड सेट में से एक क्रोमोसोम क्या हो जाए, लॉस हो जाए, उसको क्या बोल देंगे, मोनोसोमी। अब टू एन का मतलब फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में से एक चला गया तो फोर्टी फाइव क्रोमोसोम बच जाएंगे। इसका एग्जाम्पल होगा टर्नर सिंड्रोम, जो कि ह्यूमन बींग्स में होने वाली एक डिसीज है। एक्स क्रोमोसोम की मोनोसोमी हो जाती है, एक एक्स क्रोमोसोम कम हो जाएगा, ठीक है। नलीसोमी का मतलब क्या होता है, जब दो क्रोमोसोम कम हो जाएं। दो क्रोमोसोम का मतलब क्या होगा, एक पूरा क्रोमोसोम का सेट ही चला गया होगा। मैंने बताया जैसे थर्टींथ के दो क्रोमोसोम है ना हमारे पास, ए और बी। अब नलीसोमी क्या है, टू एन माइनस टू, तो फोर्टी सिक्स में से दो क्रोमोसोम चले गए, मतलब कोई एक पूरा क्रोमोसोम क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा, डेफिशिएंसी हो जाएगी उसको, तो इसको क्या बोल देंगे हम, नलीसोमी। नेक्स्ट है chromosomal म्यूटेशन, जो कि बोर्ड के अकॉर्डिंग तो आपके सिलेबस में गिवन नहीं है। Chromosomal म्यूटेशन में क्या होगा, जो क्रोमोसोम के ऊपर जीन्स लगी होती हैं उनकी अरेंजमेंट में क्या है, कुछ ना कुछ चेंज आ जाता है। Genomatic mutation में हमने क्या पढ़ा कि या तो कुछ सेट इंक्रीज हो गई, पॉलीप्लोइडी होगी, या फिर कुछ क्रोमोसोम ऐड हो गए, या कुछ क्रोमोसोम डिलीट हो गए, जिसको बोल दिया गया एन्यूप्लोइडी, ठीक है। दूसरे टाइप की म्यूटेशन है वो है chromosomal म्यूटेशन, जिसमें क्रोमोसोम के ऊपर जो जीन्स प्रेजेंट है ना, उस, उनके अरेंजमेंट में कुछ चेंजेस आ सकते हैं। जैसे सबसे पहले हम पढ़ेंगे deficiency, loss of terminal segment of a chromosome.
एक क्रोमोसोम के टर्मिनल सेगमेंट, टर्मिनल, ये टर्मिनल पॉइंट है, यहाँ से मान लो ये वाला पॉइंट जी एच वाला पॉइंट क्या हो गया, सेपरेट हो गया। अब ये जी एच वाली जो जीन थी ये कोई ना कोई फंक्शन कर रही थी बॉडी में, ये जब जीन से क्या हो गई, अलग हो गई, तो ये वो फंक्शन भी क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। तो डेफिशिएंसी मतलब कमी होना, जब टर्मिनल सेगमेंट है जो क्रोमोसोम का उसका लॉस हो जाए। डिलीशन का मतलब क्या है, loss of an intercalary segment. Intercalary का मतलब होता है बीच में, ठीक है। जब बीच का कोई सेगमेंट क्रोमोसोम का लॉस्ट हो जाए, जैसे ये डी ई सेगमेंट इस क्रोमोसोम में क्या हो गया है, डी ई सेगमेंट डिलीट हो गया है, इसको बोलेंगे डिलीशन। डेफिशिएंसी में टर्मिनल पॉइंट या तो ए बी बाहर चला जाता है या फिर ये जी एच बाहर चला गया। डिलीशन में बीच का कोई पार्ट क्या हो जाता है, डिलीट हो जाएगा। डुप्लीकेशन का मतलब क्या होता है, डबल हो जाना। अब यहाँ पे को, कोई जो जीन्स थी वो क्या हो जाती है, डबल हो जाती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे सी डी जीन थी, ये सी डी जीन दो बार आ चुकी है, तो इसका मतलब इसकी क्या हो गई, डुप्लीकेशन। इन्वर्जन का मतलब क्या होता है, इन्वर्ट हो जाना, ठीक है। जैसे यहाँ पे क्या था हमारे पास segment A B C D E, ऐसे जीन्स थी लाइन से। अब क्या हो गया, A B E D C, मतलब कि ई डी सी, ये जो पूरा का पूरा पार्ट था ये क्या हो गया, इन्वर्ट हो गया। सी डी ई होना चाहिए था, अब क्या बन गया है, ई डी सी। तो इस इन्वर्जन को ही क्या बोलते हैं हम, इन्वर्जन म्यूटेशन। जब इन्वर्ट हो जाए कुछ पार्ट, सी डी ई अब क्या बन गया, ई डी सी। नेक्स्ट जो थर्ड टाइप की म्यूटेशन है उनको बोलते हैं जीन और point mutation, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। जीन और point mutation का ही एक और टाइप होगा frame shift mutation, ठीक है। Gene mutations के बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में भी डिस्कस करेंगे, सो ध्यान से समझेंगे इसको। जीन या फिर क्या बोल रहे हैं हम, point mutation. पॉइंट का मतलब क्या है, एक बहुत छोटी चीज ना। Mutation due to change in single base pair of DNA. जब एक बेस पेयर है डीएनए का, ये डीएनए लिया हमने, ठीक है, इस डीएनए के ऊपर ये बेस पेयर लगे हुए ए सी जी टी, ठीक है। अब ये जो पार्ट है इसको बोल रहे हैं हम वन जीन, एक जीन बोल रहे हैं, ठीक है। ये चारों नाइट्रोजनस बेसिस आ गए ना, एडेनिन, साइटोसिन, ग्वानिन और थाइमिन, ठीक है। तो ये एक जीन बन गई। जब एक जीन के एक बेस पेयर में क्या आ जाए, चेंज आ जाए, उस म्यूटेशन को क्या बोला जाता है, gene mutation. अब मान लो ये सी पॉइंट था, ये सी पॉइंट की जगह यहाँ पे क्या आ गया, टी आ गया, ठीक है। सी पॉइंट की जगह पे क्या आ गया, टी आ गया। तो ये जो चेंज आया ना सिर्फ सिंगल बेस पेयर में, उस चेंज को हम क्या बोलते हैं, जीन और point mutation बोलेंगे, ठीक है।
Gene mutation का मतलब सिर्फ जब एक सिंगल बेस पेयर का चेंज आए, बाकी सेम चीज रह रही है पूरी की पूरी जीन। ये जीन चार बेस पेयर से मिलके बनी थी, ए सी जी टी। अब क्या हुआ इसमें चेंज क्या आ गया, ए टी जी टी हो गया, मतलब ये टी क्या है, ये नया बेस पेयर आके जुड़ गया है इसकी जगह पे, ठीक है। तो ये gene म्यूटेशन होगा जिसकी एक डिसऑर्डर हम डिस्कस करेंगे, सिकल सेल अनीमिया। फिर है हमारे पास frame shift mutation. यहाँ पे तो सिर्फ एक पॉइंट चेंज हुआ था, एक सिंगल बेस पेयर चेंज हुआ था। यहाँ पे क्या होगा, पूरा फ्रेम चेंज हो जाएगा। Mutation due to insertion और deletion of multiple bases disrupt कर देते हैं रीडिंग फ्रेम ऑफ डीएनए, ठीक है, जिसको हम ट्रिपलेट की फॉर्म में रीड करते हैं। डीएनए के ऊपर जितनी भी ये जीन्स प्रेजेंट होती हैं उनको हम ट्रिपलेट की फॉर्म में रीड करते हैं। ये तीन जीन्स से, ये तीन जो नाइट्रोजनस बेसिस हैं इनसे मिलके एक कोडोन बनता है, जो नेक्स्ट चैप्टर में हम पढ़ेंगे। कोडोन का मतलब क्या है, तीन नाइट्रोजनस बेसिस को हम क्या बोल देते हैं, कोडोन बोल देंगे। जैसे ये एक कोडोन हो गया, यहाँ पे ए टी और सी, ये एक कोडोन हो गया, ठीक है। तीन नाइट्रोजनस बेसिस से मिलके क्या बना दिया गया, एक कोडोन, ठीक है। अब फ्रेम शिफ्ट में क्या होगा, या तो कुछ नया जो बेस था वो ऐड हो जाएगा या डिलीट हो जाएगा। यहाँ पे क्या हुआ था, चेंज हुआ था, gene म्यूटेशन में सी की जगह पे टी आ गया था, लेकिन फ्रेम शिफ्ट में क्या हो गया है, नया या तो इंसर्ट हो सकता है मतलब ऐड हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है यहाँ से कुछ डिलीट कर दिया जाए। अब इसमें से कुछ डिलीट कर देंगे, मान लो ये डिलीट कर दिया, ठीक है। अब कोडोन कैसे बन रहा था, तीन चीजों से मिलके। अब ये कोडोन कैसे बनेगा, सी जी और टी, ये कोडोन बन जाएगा। अगला कोडोन क्या बनेगा, टी सी ए ए, ये कोडोन बन गया। नेक्स्ट क्या बचा, टी और सी, और दो जो बेस पेयर है वो कभी भी कोडोन नहीं बना सकते। एक कोडोन बनाने के लिए क्या चाहिए हमें, तीन बेस पेयर की जरूरत होती है, ठीक है। तो जब इन डिलीशन हो जाए या फिर नया बेस पेयर ऐड हो जाए, उसके ऐड की वजह से जो हमारा रीडिंग फ्रेम है वो डिस्टर्ब हो जाता है, उसको बोलते हैं हम frame shift mutation. जैसे एनसीईआरटी में एक एग्जांपल दिया गया है frame shift mutation का, Ram has a red cap, ये तीन तीन लेटर्स मिलके एक एक कोडोन बना रहे हैं, राम एक कोडोन, हैज एक कोडोन, रेड एक कोडोन, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट लाइन में क्या किया इन्होंने, एक बेस पेयर को ऐड कर दिया, मतलब एक नया लेटर ऐड कर दिया बी। अब रीडिंग फ्रेम क्या बनेगा, तीन चीजें हमें साथ में रीड करनी है, Ram has B R E D C A और ये पी, ये अलग हो गया पी, ठीक है। फिर हमने क्या कर दिया, दो ऐड कर दिए, Ram has B I R E D C A P, अभी भी कुछ रीडिंग फ्रेम सही से नहीं बना। फिर हमने क्या कर दिया, एक और बेस पेयर ऐड कर दिया। तीन बेस पेयर जब ऐड कर देते हैं तो क्या बन जाता है, एक कोडोन, ठीक है। तो ये कोडोन बन गया big, Ram has big red cap. तो जब भी तीन बेस पेयर ऐड होंगे तो जो रीडिंग फ्रेम है वो डिस्टर्ब नहीं होता, लेकिन हम एक या दो बेस पेयर को ऐड करते हैं तो रीडिंग फ्रेम डिस्टर्ब होता है और एक एक बेस, एक या दो बेस पेयर हमारे रह जाएंगे बिना रीड किए, ठीक है। तो जब एडिशन हो या डिलीशन हो बेसिस का, उसको क्या बोलते हैं हम, frame shift mutation. Frame shift mutation में जो ट्रिपलेट कोडोन रीड कर रहे थे, तीन बेसिस हम रीड कर रहे थे, उनका रीडिंग फ्रेम क्या हो जाता है, डिस्टर्ब हो जाता है। और जब भी तीन बेसिस को ऐड किया जाएगा ये रीडिंग फ्रेम डिस्टर्ब नहीं होगा, उसको हम रीड कर सकते हैं। लेकिन अगर तीन चीजें, तीन बेस पेयर नए आए हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ चेंज आएगा, ठीक है। तो रीडिंग फ्रेम तो चेंज नहीं हुआ, लेकिन वैसे डीएनए में क्या है, चेंज पॉसिबल है, यहाँ पे चेंज आएगा, ठीक है। तो frame shift mutation में एक बात ध्यान रखेंगे कि तीन बेसिस के ऐड होने से रीडिंग फ्रेम तो डिस्टर्ब नहीं होता, लेकिन क्या होगा, या तो एक्स्ट्रा कुछ अमाइनो एसिड बन जाएंगे या फिर एक अमाइनो एसिड क्या बनेगा, कम बनेगा अगर तीन को एक साथ डिलीट कर दिया जाए, ठीक है। ये जो तीन अमाइनो, ये जो तीन हमारे बेस पेयर होते हैं, ये जो तीन नाइट्रोजनस बेस हैं, ये एक अमाइनो एसिड के लिए काम करेंगे, ठीक है, एक अमाइनो एसिड के लिए काम करेंगे। मान लो सी जी टी एक अमाइनो एसिड लेके आएगा और ये सी ए ये एक अमाइनो एसिड लेके आएगा, ये यहाँ पे एक और मान लीजिए ये एक अमाइनो एसिड लेके आएगा, तो ये अमाइनो एसिड की चेन बन जाएगी और इससे क्या बनते हैं हमारे पास, प्रोटीन्स की फॉर्मेशन होगी। तो अगर ये डिस्टर्ब हो गए कोडोन्स तो अमाइनो एसिड अलग टाइप के आएंगे। मान लो ए सी जी अलग टाइप का अमाइनो एसिड लेके आ रहा है, सी जी टी अलग टाइप का लेके आएगा क्योंकि उसके बेस पेयर अलग है, तो अमाइनो एसिड अलग टाइप के आएंगे, तो जो प्रोटीन्स है वो भी क्या होंगे, अलग टाइप के बनेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये म्यूटेशन का कॉन्सेप्ट था। point mutation और जो frame shift mutation है उसको आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है।